हेलो गाइस, और आज हम लेके आ गए हैं साउंड लेसन जो कि CLASS 9th का है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। बिना टाइम वेस्ट किए हुए अपना स्टार्ट करते हैं टॉपिक। अपन का आज टॉपिक है साउंड, ठीक है, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। Sound lesson I hope motion से तो ज़्यादा ही मज़ा आएगा इसमें, ओके। तो चलो स्टार्ट करते हैं कि साउंड होता क्या है। बेसिकली साउंड ये होता है कि यहाँ से मैं जो बोल रहा हूँ और हाँ वो जो आपके कानों में जा रहा है यही साउंड है। पर टेक्निकल में ऐसा हम टेक्निकल नाम ऐसा कैसे लेते हैं, ठीक है। तो टेक्निकल में कुछ ऐसा बोला जाता है साउंड को, sound, sound is the form of energy, sound is the form of energy that travel in the form of wave, that, that travels in the form of wave. बात समझ में आ गई? ये क्या है? एनर्जी, और ये वेव के रूप में ये ट्रेवल करता है, ठीक है। For example like this, okay. तो ये जरूर याद रखना, एनर्जी और वेव, ठीक है। तो sound is a form of energy which travel, which travel that travel in the form of wave, okay. अच्छा, अब इसमें बात आती है, इसको अगर साउंड लेसन में अगर हम पढ़ ही रहे हैं तो हमको कुछ बेसिक पॉइंट जान लेना ज़रूरी है, डेट इज वेव, ठीक है। ये, ये वेव क्या होता है हम सबका, ठीक है। तो वेव क्या होते हैं हम सबके, तो मान लो कि एक स्ट्रिंग लेते हैं हम, कोई रस्सी, ठीक है, एक इधर से और एक इधर से, दोनों हम टाइटली क्या कर देते हैं, बांध देते हैं, एक इस सिरे से एक इस सिरे से, लाइक दिस, लाइक दिस, ठीक है। इधर से हम बांध देते हैं इसको, और एक रस्सी इसमें एक सिरे से इससे, एक सिरे से इस पॉइंट से हम कनेक्ट कर देते हैं। अच्छा, अब देखो इसमें क्या है, इसमें हम डिस्टर्बेंस, अ, डिस्टर्बेंस प्रोड्यूस करेंगे, ठीक है। एक इसको टिचकी देंगे, टिचकी, ठीक है। तो जब टिचकी हम देंगे ऐसे करके, ठीक है, तो ये ऐसे ऐसे करके कुछ मूव करेगा, ठीक है, लाइक दिस, हम्म, लाइक दिस, ठीक है। ये स्टेट है, अब ऐसे करके होने लगा। जैसे फॉर एग्जांपल आपने जिमर को देखा होगा, जिम में जो जाते होंगे वो रस्सी को बहुत तेज़ी से ऐसे ऐसे करते हैं, ठीक है। फॉर एग्जांपल बाइसेप ट्राइसेप का वर्क जो भी उनका होता होगा, तो बहुत तेज़ी से ऐसे ऐसे करके करते हैं, तो ये कुछ वेव के ही फॉर्म में चलता है। आपको नहीं समझ में आ रही है तो ऐसा भी आप समझ सकते हो कि एक पॉन्ड है, तालाब है, और पानी वहाँ पे शांत है बिल्कुल, मतलब वो बह नहीं रहा, फ्लो नहीं हो रहा है, और उसमें ले जाके ना एक बड़ा सा एक स्टोन उस पर ऊपर से थ्रो कर दो उसमें, जैसे ही थ्रो करोगे ना आप, तुरंत उसमें वेव के जैसा ऐसे ऐसे क्रिएट होके ऐसे ऐसे करके जाने लगा। वही सेम समझ लो आपका वेव है, ठीक है। तो ये होता क्या है, it is, it is basically, it is, it is the kind of, it is the kind It is the kind of disturbance disturbance produce in the medium, ठीक है। It is the kind of disturbance produce in the medium is called wave. अच्छा, वेव को अब मेजर अगर हम कैटेगरी में इसको डिवाइड करते हैं ना, मेजर में अगर बड़े चीज़ में अगर हम बात कर लें तो ये वेव हम सबका आता है दो कैटेगरी में। ओके, आई होप इतना कंप्लीट हुआ होगा, मैं इतना इरेज करता हूँ। It is the disturbance produce in the medium, हम उसमें टिचकी दे हैं तो ये एक वेव के जैसा बन गया। ओके, तो यहाँ से खो रहा हूँ मैं, आगे बताते हैं। एक वेव को हम दो पार्ट में इसको क्या कर देते हैं, डिवाइड करते हैं। सबसे पहला होता है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव, ठीक है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव। दूसरा रहेगा आपका मैकेनिकल वेव, मैकेनिकल वेव। ओके, इसको, इसमें हमको डिफरेंस है, इसमें थोड़ा सा डिफरेंस है, देखेंगे ये डिफरेंस है क्या है यहाँ पे। मैकेनिकल वेव जो होता है ना, मैकेनिकल वेव हम सबका कुछ इस टाइप से होता है कि इसको चलने के लिए मीडियम की ज़रूरत पड़ती है, मटेरियल की इसको ज़रूरत पड़ती है, ठीक है। तो ये वैक्यूम में नहीं चल सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हम लिखेंगे they can't, they can't travels in the vacuum, ठीक है, ये वैक्यूम में नहीं ट्रेवल कर सकते। That is they need, they need material, material medium for their propagation, propagation. Okay, इसको चलने के लिए मीडियम की ज़रूरत पड़ती है और ये क्या करते हैं, इसमें मैकेनिकल वेव, अ, वैक्यूम में नहीं चल सकते। अच्छा, वैक्यूम, बार बार मैं वैक्यूम बोल रहा हूँ, इसका मतलब आप समझ रहे हो ना। वेल जार वाला एक्सपेरिमेंट इस बार शायद टेक्स्ट बुक में दिया है, बार बार देता है। जैसे ही मान लो एक कोई वेल जार वाला एक्सपेरिमेंट जो ऐसे करके था, ठीक है, यहाँ पे मान लो हम एक साउंड इसमें डाल देते हैं, ठीक है, और ये इसमें क्या करता है, इसमें रिंगिंग करता है, तो सुनाई देगा, नॉर्मल सी बात है। लेकिन इसमें हम वैक्यूम क्रिएट कर दें, वैक्यूम का कहने का मतलब यहाँ से हम इसके एयर पार्टिकल को क्या कर दें, रिमूव कर दें, निकाल दें, तो अब साउंड चलेगा ना, तो इसमें पता ही नहीं चलेगा, ठीक है, यानी कि इसमें वाइब्रेट करेगा लेकिन सुनाई नहीं देगा। तो हम इसमें वेब, ओ, क्या कर दिए हैं, वैक्यूम क्रिएट कर दिए हैं, यानी कि एयर पार्टिकल, एयर एयर पार्टिकल्स को हम क्या कर दिए हैं, रिमूव कर दिए हैं, निकाल दिए हैं, ओके। अच्छा, अब हम बात करते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव की। तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव क्या होता है? इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव को मीडियम की ज़रूरत नहीं पड़ती है, ठीक है, और उनका स्पीड भी काफ़ी तेज़ होता है। तो देखेंगे यहाँ पे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव हम सबका यहाँ पे क्या था मैकेनिकल वेव में, ठीक है, ये पहला है, ये दूसरा है, लिख दे रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पे लिखेंगे हम सब इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव को, they can travels through the, they can travel through the vacuum, ठीक है, that is they don't need material medium for their propagation, ठीक है, ऐसा हम इसको बना के लिख सकते हैं। और इसमें जो होती है ना इसकी स्पीड, इसकी स्पीड किसमें, वैक्यूम में बहुत फास्ट होती है, किसमें बहुत फास्ट होती है, किसमें, वैक्यूम में। बात समझ में आ गई, वैक्यूम में बहुत फास्ट होती है। अच्छा, स्पीड इसकी कितनी होती है? स्पीड इसकी three into ten raise to the power eight metre per second होती है। मैं कि point of this three into ten raise to the power eight metre per second, मतलब समझ रहे हो ना, तीस करोड़ मीटर पर सेकेंड चलती है। अब आप सोच सकते हो तीस करोड़ मीटर पर सेकेंड, यानी एक सेकेंड में, यहाँ पे देखेंगे एक सेकेंड में कितना, इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख दस लाख करोड़ दस करोड़, तीस करोड़ मीटर पर सेकेंड, वन सेकेंड में तीस करोड़ मीटर पर सेकेंड चलती है। कौन? इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव। और इसको मटेरियल मीडियम की ज़रूरत नहीं, इसको किसी चीज़ की मीडियम की ज़रूरत हमको इसको नहीं पड़ती है, ठीक है, लेकिन इसको पड़ती है। और अगर यहाँ पे हम कंपेयर टू अगर करें मैकेनिकल और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव का, तो स्पीड is, इसका स्पीड बहुत लेस होता है कंपेयर टू इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव, ठीक है। मैकेनिकल वेव का स्पीड बहुत कम होता है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव से, ठीक है। और इसके एग्जाम्पल में आप सबका आ जाएगा, इसके एग्जाम्पल में आपका आएगा ऑल रेडिएशन, ऑल रेडिएशंस, ठीक है, इसमें सारे रेडिएशंस आ जाएंगे। इसमें आपका क्या आएगा मैकेनिकल वेव में, मैकेनिकल वेव में आप सबका आएगा यहाँ पे वाटर वेव, एग्जाम्पल इसका लिख दे रहा हूँ, इसमें वाटर वेव, वाटर वेव, ठीक है, या फिर स्प्रिंग वेव, स्प्रिंग वेव, ठीक है। यहाँ पे ऑफकोर्स हम बोल सकते हैं साउंड वेव भी, जो हम सबका लेसन चल रहा है, साउंड वेव। बात समझ में आ रही है? साउंड कैसे होता है कि फॉर एग्जांपल मैं यहाँ से बोल रहा हूँ, ठीक है, तो यहाँ पे जानते हो स्मॉलेस्ट पार्टिकल है यहाँ एटमॉस्फेयर के, ठीक है, तो ये क्या करता है, वाइब्रेट करता है। मैं यहाँ पे बोलता हूँ डायरेक्ट आपके कानों में नहीं जा रहा है, जब मैं यहाँ पे बोलता हूँ ना तो यहाँ पे एटमॉस्फेरिक, एटमॉस्फेरिक पार्टिकल है, तो मैं यहाँ से जब बोलता हूँ तो ये, ये वाइब्रेट, यहाँ का जो पार्टिकल है ऐसे करके ये वाइब्रेट करने लगता है। फिर ये जो अपनी पोजीशन पे ये जो वाइब्रेट कर रहा है ये आगे वाले को पुश करता है, धक्का लगाता है थोड़ा सा, तो आगे वाला भी वाइब्रेट होने लगता है। फिर ये वाला आगे जाके आगे वाले को वाइब्रेट करता है, तब धीरे धीरे जाके आपके कानों में पड़ता है ये, ठीक है। इसका बड़ा सा एग्जाम्पल ले सकते हो, जैसे कि जब बारिश होती है, ठीक है, तो जब आसमान में बिजली जब चमकती है ना तो उसकी स्पी-, उस लाइट आपको पहले नज़र आ जाती है, लेकिन साउंड बाद में आता है, ठीक है, दिस रीज़न। यहाँ पे मान लो कि इसका एक रीज़न और बता दूँ, जैसे कि यहाँ पे बोल दूँ कि यही लेक्चर मान लो अभी मून पे चल रहा होता, ठीक है, ये लेक्चर मान लो अगर मून पे चल रहा होता तो आपको, हाँ भाई कुछ आपको सुनाई ही नहीं देता, ठीक है, बात समझ में आ गई। मतलब क्योंकि वहाँ पे एटमॉस्फेयर है ही नहीं, तो वहाँ पे हम चाहे जितना चिल्लाएं किसी को कोई मतलब थोड़ा सा भी सुनने वाला वहाँ पे कोई नहीं होगा, ठीक है। तो इसको मटेरियल मीडियम की ज़रूरत पड़ती है मैकेनिकल वेव को, ओके। तो I hope इतना समझ में आया होगा। अब हम नेक्स्ट प्रोसीड करेंगे, तो मैं साइड हो जा रहा हूँ, स्क्रीनशॉट लीजिए जल्दी। तो I hope हो गया होगा इतना, ठीक है। और यही ये जो वेव है, ठीक है, इसी वेव, अ, वेव के तो दो कैटेगरी में मेजर में हम डिवाइड करते हैं, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक और मैकेनिकल। अब मैकेनिकल वेव के ही दो पार्ट और हैं, मैकेनिकल वेव के टू पार्ट्स हैं, ठीक है, यानी कि दो भागों में इसको डिवाइड किया गया है। सबसे पहला आपका है ट्रांसवर्स वेव, ठीक है, और लॉन्गिट्यूडनल वेव है, ठीक है। तो जगह तो नहीं है, इसको इरेज करना पड़ेगा हमको, ओके, इसको इरेज करते हैं। बहुत बढ़िया साउंड का वो साउंड, ये बहुत इंटरेस्टिंग लेसन होता है फिजिक्स में, बस फील करके पढ़ते चलो इसको। तो वेव, वेव को हम, अ, डिवाइड किए थे, एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक और मैकेनिकल। तो मैकेनिकल वेव के ही अब टू पार्ट्स हो गए हैं इसमें, मैकेनिकल वेव, ठीक है, इसके, इसको हम दो टाइप्स में इसको डिवाइड कर दिए हैं। सबसे पहला आपका ट्रांसवर्स वेव, ट्रांसवर्स वेव, दूसरा रहेगा आपका longitudinal wave, longitudinal wave. Okay, इसमें कुछ डिफरेंस है इसमें भी, ट्रांसवर्स वेव में और लॉन्गिट्यूडनल वेव में। इसको मैं इजीली समझा दे रहा हूँ एग्जांपल देख के। ओके, इसका डिफिनेशन भी हम लिख लेंगे। देखो ट्रांसवर्स वेव क्या होता है, जैसे मान लो हम एक स्ट्रिंग लेते हैं, ठीक है, इसके एग्जाम्पल में आप याद रखो, इसके एग्जाम्पल में आपका आएगा यहाँ पे, इसके एग्जाम्पल में हम लेंगे स्ट्रिंग, ठीक है, स्ट्रिंग का इसमें वेव हो जाएगा। कैसे, एक, एक यहाँ पे हम दो पोल लेते हैं, ठीक है, इसमें हम इसको बांध लेते हैं लाइक this. और फिर इसमें क्या है ना, ट्रांसवर्स वेव में क्या होता है, इसमें हम एक वेव क्रिएट करते हैं, एक इसमें हम वेव क्रिएट करेंगे, ठीक है। तो वेव को जो हम क्रिएट करेंगे तो वेव का डायरेक्शन आप देख रहे हो हॉरिजॉन्टली जा रहा है, ठीक है, ये वेव हॉरिजॉन्टली जा रहा है, वेव ऐसे ऐसे करके हॉरिजॉन्टली जा रहा है। लेकिन अगर एक यहाँ पे हम पार्टिकल अगर P मान लेते हैं तो पार्टिकल अगर हम देखते हैं तो वेव तो हॉरिजॉन्टली गया और पार्टिकल इसका अप एंड डाउन मूव कर रहा है। कहाँ पे कर रहा है, अप एंड डाउन, और यहाँ पे ऑफकोर्स 90 डिग्री बनेगा। यानी कि आप इससे क्या समझ सकते हो कि wave, wave like this, wave का मूविंग ऐसे हो रहा है हॉरिजॉन्टली और पार्टिकल ऊपर नीचे अप एंड डाउन मूव कर रहा है। तो हम इसको एक पॉइंट में ऐसे करके हम लिख सकते हैं, बोल दे रहा हूं मैं, लिख लीजिए, ठीक है। The direction of motion of wave exactly perpendicular to the motion of particle of medium. बात समझ में आ गई कि मतलब यहाँ पे क्या हो रहे हैं, the direction, the direction of motion of wave exactly perpendicular to the direction of motion of particle of medium. मतलब वेव कैसे जा रहा है, वेव हॉरिजॉन्टली जा रहा है, ठीक है, और इसके particle up and down move कर रहे हैं, तो इसको हम बोलेंगे ट्रांसवर्सल वेव, ठीक है, या फिर ट्रांसवर्स वेव। अब बात हम करेंगे लॉन्गिट्यूडनल की। तो लॉन्गिट्यूडनल में देखो क्या होगा, एक वाल है, इसको हम, इसके एग्जाम्पल को पहले हम याद रखेंगे। इसमें एग्जाम्पल आप, आपका आएगा स्प्रिंग वेव। क्या आएगा यहाँ पे, स्प्रिंग वेव। ओके, तो स्प्रिंग वेव में देखो क्या होगा, ये कोई स्प्रिंग है तो इसको हम प्रेशर लगा के, यानी कि बहुत ज़्यादा फोर्स लगा के इसको हम कंप्रेस कर दे रहे हैं, ठीक है। तो कंप्रेस जब करेंगे ऐसे ऐसे करके तो ऐसे कुछ करके ऐसे हो जाएगा। लेकिन इसको जैसे छोड़ दिया गया ना, तुरंत जैसे इसको छोड़ा गया तो इसका, इसका जो वेव होगा, वेव कुछ इस टाइप से मूव करेगा, इसका जो वेव होगा इस डायरेक्शन में मूव करेगा। लेकिन इसके पार्टिकल भी देखो, पार्टिकल भी ऐसे ऐसे करके इसके हो रहे हैं, ठीक है। तो पार्टिकल भी इसके ऐसे करके बैक एंड फोर्थ मूव हो रहे हैं, ठीक है, इधर फिर इधर, इधर फिर इधर, यानी कि इसमें आपको दो पॉइंट सीखने को मिला लॉन्गिट्यूडनल वेव में। इसमें क्या हो रहा है कि वेव भी एक डायरेक्शन में मूव कर रहा है और पार्टिकल भी इसके बैक एंड फोर्थ डायरेक्शन में मूव कर रहे हैं, ऐसे ऐसे करके। जैसे कि स्प्रिंग है, यही कोई स्प्रिंग है, इसको मैंने दबा दिया बहुत तेज़ी से और दबाया फिर छोड़ दिया, तो इसके पार्टिकल भी ऐसे वाइब्रेट करेंगे, ठीक है, लॉन्गिट्यूडनल में, और इसके वेव भी सेम डायरेक्शन में, यानी कि हम बोल सकते हैं ये दोनों पैरेलल डायरेक्शन में क्या करेंगे, मूव करेंगे। तो इसका डिफिनेशन हम कैसे बनाएंगे, इसका डिफिनेशन भी मैं बोल दे रहा हूँ, लिख लो आप सब, ठीक है, यहाँ स्पेस नहीं है इसलिए बोल दे रहा हूँ आपको। तो इसमें क्या होगा, the direction of vibration of particle is exactly perpendicular to the direction of motion of wave. बात समझ में आ गई? तो ये होता है हम सबका कि वेव भी, वेव का भी डायरेक्शन सेम डायरेक्शन में और पार्टिकल का भी सेम डायरेक्शन में, ठीक है। तो ये लॉन्गिट्यूडनल होता है। तो I hope इतना समझ में आया होगा। और अब हम बढ़ते हैं आगे की ओर, ठीक है। आगे देखेंगे हम सबका क्या होगा। मैं थोड़ा साइड में हट जा रहा हूँ, तब तक स्क्रीनशॉट ले लो इसका। तो ये समझ में आ गया होगा I hope. ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। मैकेनिकल वेव के टू टाइप्स हैं, एक ट्रांसवर्स एक लॉन्गिट्यूडनल। ट्रांसवर्स स्ट्रिंग में हो गया, लॉन्गिट्यूडनल स्प्रिंग में हो गया। ये कैसे करता है, इसका वेव, इसका वेव और पार्टिकल के बीच में, वेव और पार्टिकल के बीच में परपेंडिकुलरिटी बन रही है, यानी कि 90 डिग्री बनना है, ठीक है। तो ये ट्रांसवर्स वेव होता है, ठीक। और लॉन्गिट्यूडनल इसके वेव भी सेम डायरेक्शन में और पार्टिकल भी सेम डायरेक्शन में है, ठीक है। तो यहाँ पे इसका हम डिफिनेशन कैसे लिखेंगे, डिफिनेशन नहीं लिख रहा हूँ क्योंकि स्पेस यहाँ पे कम है और वहाँ का भी कम है, ठीक है। तो इसका हम डिफिनेशन ट्रांसवर्स वेव में अगर नहीं लिख पाए तो फिर से लिख लीजिए। ट्रांसवर्स का होगा हम सबका ये वाला, ठीक है। ट्रांसवर्स वेव का लिख लीजिए, the direction of motion of wave is exactly perpendicular to the direction of motion of particle of medium, ये ट्रांसवर्स का हो गया। और लॉन्गिट्यूडनल का होगा हम सबका दूसरा वाला, ठीक है। लॉन्गिट्यूडनल का होगा the direction of vibration of particle is exactly parallel to the direction of motion of wave. तो I hope इतना समझ में आया होगा। और अब हम नेक्स्ट प्रोसीड करते हैं, ठीक है। ये क्लास इलेवेंथ में आपको भी मिलेगा, ओके। फिजिक्स वैसे बहुत अच्छी सब्जेक्ट है, बस इसको फील करके पढ़ो, बहुत मज़ा आएगा। अब हम नेक्स्ट प्रोसीड करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट में देखेंगे हम सबका क्या है। सबसे पहला हम केस लेते हैं यहाँ पे, ठीक है, फर्स्ट केस। तो यहाँ पे हम बोल सकते हैं in case of transverse wave, ट्रांसवर्स वेव, हम पहले ट्रांसवर्स वेव में अगर हम बात करें, ठीक है, तो ये कुछ इस टाइप से होता है। यहाँ पे देखेंगे कुछ यूनिट्स हैं इसके, पैरामीटर्स हैं, यहाँ पे देखेंगे हम इसको लाइक this, ठीक है। अब यहाँ पे देखो, देखेंगे यहाँ पे, यहाँ पे देखो ये जो, ये जो वेव बना है हम सबका, ठीक है, ये किसमें बनाए हम, in case of transverse wave में। अच्छा, यहाँ पे हम देखेंगे ये जो ऊपर वाला पार्ट है, ठीक है, इसको हम बोलते हैं क्रिस्ट, इसको हम बोलते हैं क्रिस्ट, और ये जो लोअर वाला नीचे वाला जो पार्ट है इसको बोलते हैं ट्रफ, ठीक है, इसको हम ट्रफ बोलते हैं, T R O U G H C R E S T, crest और ट्रफ। तो ये अल्टरनेटिव, अल्टरनेटिव ये जो क्रिस्ट और ट्रफ है, ठीक है, ये भी आगे भी आपको मिलेगा, क्रिस्ट ट्रफ, ठीक है, क्रिस्ट देन आगे ट्रफ, ठीक है। तो ये बेसिकली क्या होता है हम सबका, ये किस केस में होता है, ट्रांसवर्स वेव में होता है। लेकिन दूसरा अगर हम बात करें in case of longitudinal, in case of longitudinal wave, ठीक है, तो लॉन्गिट्यूडनल वेव में क्या होगा, एक स्ट्रिंग लेते हैं हम, ठीक है, एक हम कोई स्ट्रिंग ले लिए हैं ऐसे करके, और इसमें हम क्या करते हैं, इसमें देखेंगे लॉन्गिट्यूडनल वेव में हम क्या बोलते हैं, यहाँ पे हम इसको कंप्रेस, कहीं कहीं इसके पार्टिकल क्या होते हैं, बहुत नज़दीक होते हैं, ठीक है, फिर आगे चल के थोड़ा स्पेस दे देते हैं इसमें, बहुत ज़्यादा स्पेस, फिर आगे आएंगे, फिर बहुत कम स्पेस यहाँ पे होगा, ठीक है, ऐसे करके, फिर यहाँ पे क्या होगा, बहुत ज़्यादा स्पेस होगा यहाँ पे, बस समझ में आ गई। तो यहाँ पे ये जो कम स्पेस वाला है, यानी कि पार्टिकल बहुत ज़्यादा इसके बहुत पास पास हैं, तो इसको हम बोलते हैं कंप्रेशन, इसको हम बोलते हैं कंप्रेशन, ठीक है, इसको हम कंप्रेशन, जो बहुत पास पास है। और ये क्या है, इसके पार्टिकल थोड़ा दूर दूर हैं, तो इसको हम बोलते हैं रेयरफैक्शन, रेयरफैक्शन, बात समझ में आई। फिर अल्टर, अ, अल्टरनेटिव ऐसे क्या होगा, कंप्रेशन और ये रेयरफैक्शन, बात समझ में आ गई। तो ये ट्रांसवर्स वेव, ट्रांसवर्स वेव के केस में है क्रिस्ट ट्रफ, ठीक है, और ये लॉन्गिट्यूडनल के केस में है कंप्रेशन रेयरफैक्शन, कंप्रेशन रेयरफैक्शन। जो पास पास पार्टिकल हैं इसको हम कंप्रेशन, और जो थोड़ा दूर दूर हैं इसको हम रेयरफैक्शन बोलते हैं। ओके, तो I hope इतना समझ में आया होगा। अब हम आगे प्रोसीड करते हैं, तब तक इतना आप नोट कर लो। ओके, सो आई होप नोट कर लिए होंगे। अब हम इससे साउंड में अब हम कुछ वेव पैरामीटर्स पढ़ेंगे जो कि बहुत ज़्यादा, बहुत बहुत इसको हम बोल सकते हैं कि साउंड का ये जान है पूरा, बस इतना जान लो कि ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। ओके, देखेंगे यहाँ पे आगे कुछ गिन के चार या पाँच कुछ पैरामीटर दिए हैं, कुछ इसके यूनिट दिए हुए हैं, ठीक है। इसको हमको जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सबसे पहला इसमें आ गया वेवलेंथ, ठीक है, amplitude, time period, frequency, wave velocity, ये सब क्या होता है यहाँ पे देखेंगे हम। तो सबसे पहले हम बात करते हैं वेवलेंथ की। वेव लेंथ, तो सिंपली इसको हम, इसको सबसे पहले हम ग्रीक लेटर लैम्डा से इसको हम प्रदर्शित करते हैं, डिनोट करते हैं। क्या बोलते हैं इसको? लैम्डा। बात समझ में आ गई? तो इसको हम, ये वेवलेंथ है ना, बेसिकली वेवलेंथ है, तो इसको हम बेसिकली ऐसे करके बोलते हैं length of one wave is called wavelength. लेकिन इसका थोड़ा टेक्निकल हम नाम पढ़ेंगे या डेफिनेशन पढ़ेंगे इसका। तो यहाँ पे देख लो, यहाँ पे थोड़ा मैं रफली डायग्राम बनाता हूँ एक, यहाँ पे देखेंगे, ठीक है। अच्छा, जब वेव लेंथ की बात होगी, ठीक है, तो ये ऊपर वाला क्रिस्ट, नीचे वाला ट्रफ, और यहाँ से यहाँ तक एक वेव कंप्लीट होता है, यहाँ से यहाँ तक। बात समझ में आ रही है? ये एक ऊपर वाला और एक नीचे वाला, इसको हटा के रिमूव करके यहाँ पे अगर लगा दिया जाए तो एक सर्कल का रूप ले लेगा, ठीक है। तो इसको हम बोलते हैं length of one wave is called wavelength. लेकिन यहाँ पे अब देखो, यहाँ के बीच की दूरी और इसके बीच की दूरी को हम लैम्डा बोल सकते हैं, यानी कि एक लेंथ, यानी कि एक वेव की पूरी लेंथ, ठीक है, इसको हम बोलते हैं वेवलेंथ। आगे हम चलेंगे तो आगे हम सबका ये क्रिस्ट है, ठीक है, और ये भी क्या रहेगा, क्रिस्ट रहेगा। तो यानी कि एक लेंथ यहाँ भी कंप्लीट हो रही, तो इसको भी हम लैम्डा बोल सकते हैं, ठीक है। या फिर आप यहाँ पे ले लो, एक यहाँ पे क्या है, यहाँ पे भी ये क्रिस्ट हो गया, ठीक है, यहाँ पे आप एक ट्रफ ले लो और यहाँ भी एक ट्रफ है, तो ये भी सिंपली हम सबका क्या हो जाएगा, ये भी हम सबका लैम्डा हो जाएगा, लेंथ ऑफ वन वेव। तो यहाँ पे हम ये चीज़ जो यहाँ पे है ट्रफ ट्रफ क्रिस्ट क्रिस्ट, तो यहाँ पे हम इसको ऐसे बोल सकते हैं distance between two successive crest और two successive trough is called wavelength. तो हम इसको ऐसे भी करके लिख सकते हैं। वेवलेंथ को मैं यहाँ पे लिख दे रहा हूँ, ठीक है, यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ distance, distance between two Distance between two successive crest और ट्रफ, ठीक है, distance between two successive crest और trough is called wavelength, wavelength. बात समझ में आ गई। अच्छा, डिस्टेंस है तो इसका एसआई यूनिट क्या होगा? SI unit you know that metre होगा। क्या होगा इसका? मीटर, ठीक है, इसका मीटर होगा। ये बात समझ में आ गई। अब दूसरे चीज़ की अगर हम बात करेंगे तो दूसरा आता है हम सबका एम्पलीट्यूड। एम्पलीट्यूड, एम्पलीट्यूड को हम ये से डिनोट करते हैं, कैपिटल ये से, ओके। एम्पलीट्यूड क्या होता है, इसको हम बेसिकली ऐसे याद कर सकते हैं, हाइट ऑफ द वेव, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे हम मान लेते हैं कि ये यहाँ से यहाँ के बीच की ये हाइट ये हो गई, ठीक है, या फिर हम नीचे भी ऐसे अगर हम बात करें तो ये भी ये हो गई, ये एम्पलीट्यूड हम सबका, ठीक है। मतलब ये मीन पोजीशन, ये एक्सट्रीम पोजीशन, या यहाँ पे भी मान सकते हैं एक्सट्रीम पोजीशन, ये मीन पोजीशन, ओके। तो यहाँ पे हम कर सकते हैं, इसका डेफिनेशन हम लिख सकते हैं, distance between mean position and any of the extreme position. यहाँ पे हम इसको लिखेंगे distance between mean position and any of the extreme position, extreme position, okay. बात समझ में आ गई। तो ये होता है एम्पलीट्यूड हम सबका। अब हम बात करेंगे तीसरा है हम सबका टाइम पीरियड, ठीक है। टाइम पीरियड, टाइम पीरियड को हम टी से डिनोट करते हैं। टाइम पीरियड क्या होता है, देखो यहाँ पे बेसिकली हम सबका एक ऐसे स्ट्रिंग है, इस पे एक कोई पॉइंट पी है, ठीक है, पॉइंट पी मान लेते हैं। तो एक वेव को ध्यान से सुनिएगा, एक वेव को यहाँ पे कंप्लीटली इस पॉइंट से क्रॉस हो जाने में कितना टाइम लगता है, इसको हम बोलते हैं टाइम पीरियड। या फिर मान लो इस पॉइंट से तीन, तीन वेव पास हो गया तो थ्री वेव पर सेकेंड बोलेंगे यहाँ पे, ठीक है। तो ये हम सबका क्या होगा, टाइम रिक्वायर्ड, यहाँ पे हम लिखेंगे टाइम रिक्वायर्ड, टाइम पीरियड क्या होता है, time, time required to, time required by, time required by one wave, one wave pass through, through any given point of medium, any given point of medium, ठीक है, बात समझ में आ गई? यानी कि एक वेव को इस पॉइंट से पास कर जाने में जो लगा है टाइम, उसको हम टाइम पीरियड बोलते हैं। ओके, इसका अगर फार्मूले की, अगर हम इसकी फार्मूले, अच्छा इसकी एसआई यूनिट, एसआई यूनिट की अगर हम बात करेंगे तो एसआई यूनिट आप जानते हो टाइम है, तो टाइम का क्या होता है, सेकेंड होता है। ठीक है, अगर इसके हम फार्मूले की अगर हम बात करें तो फार्मूला भी आप जानते, फार्मूला क्या होगा हम सबका, तो क्या चीज़ है, टाइम पीरियड है, तो time period is equal to one by nu इसको बोलते हैं, यानी कि न्यू को हम फ्रीक्वेंसी बोलते हैं, तो वन बाई न्यू या फिर वन बाई एफ भी इसको बोल सकते हो, ये फ्रीक्वेंसी होगी हम सबकी। चौथा अगर बात आएगी, इसमें चौथे की बात आएगी तो चौथा हम सबका फ्रीक्वेंसी, ठीक है, फ्रीक्वेंसी, और फ्रीक्वेंसी को हम न्यू से डिनोट करते हैं, एन यू इसको बोलते हैं। ठीक है, म्यू मत बोलना, न्यू इसको बोलते हैं। तो सेम टाइम पीरियड के जैसा सेम ये भी अपना फ्रीक्वेंसी भी अपना सेम है पूरा। ठीक है, तो फ्रीक्वेंसी क्या होता है, number of wave passing through any given point of medium. जैसे कि मान लो यहाँ पे है, यहाँ पे एक पॉइंट है, ठीक है, और इस, इस पॉइंट से मतलब जितने भी वेव निकल रहे हैं कितने टाइम में निकल रहे हैं, यहाँ पे टाइम की बात होगी। जैसे कि तीन वेव यहाँ से मान लो कि निकल गए, लेकिन कितने सेकंड में, एक सेकंड में, तो बोलेंगे थ्री वेव पर सेकेंड। ठीक है, तो इसको हम फ्रीक्वेंसी में हम लिख सकते हैं इसको ऐसे करके। ठीक है, नंबर ऑफ वेव, यहाँ पे हम इसको लिख सकते हैं number of wave, number of wave passing, number of wave passing through, number of wave passing through any given point of medium, any given point of medium. Okay, number of wave passing मतलब इस पॉइंट से एक सेकेंड, मतलब इस वेव से एक सेकेंड में कितने वेव यहाँ से पास हो जा रहे हैं, तो इसको हम बोलते हैं फ्रीक्वेंसी। बात समझ में आ गई? जैसे फॉर एग्जांपल अगर फ्रीक्वेंसी अगर नहीं भी समझ में आई तो चलो एक बहुत अच्छा सा इस, इसका एक एग्जांपल देता हूँ। आपने बड़ी मशीन देखी होगी ना, तो बड़ी मशीन में एक्चुअली क्या होता है, वही बड़ी मशीन जो भारत वारत की आती हैं, जो बड़ी बड़ी थोड़ा मशीनें होती हैं, जो बोरिंग पंपी सेट वगैरह जिसको बोलते हैं ना, तो बड़ी सी मशीन होती है, तो उसका जो व्हील होता है, मतलब चक्का होता है, जब उसको स्टार्ट करते हैं बहुत तेज़ी से नाचता है, रोटेट होता है। तो वो जो एक बड़ी सी मशीन है, अगर पाइप इतना मोटा है, ठीक है, उसका हम ऐसे करके करते हैं कि उसका पाइप अगर इतना मोटा है, ठीक है, यही होता है इसका आर रेडियस, यानी कि टू are मिला के एक डायामीटर बन गया हम सबका, ठीक है। तो डायामीटर अगर पूरा इसका इतना मोटा है, ठीक है, यानी क्रॉस सेक्शन एरिया बोल दो, तो इसमें पूरा फुल पानी देती है, इसके मुंह से पूरा फुल से पानी आता है बड़ी वाली मशीन। लेकिन वही अगर कंपेयर अगर हम करें, एक छोटी सी मशीन है जो, अ, साइकिल वाइकिल पे भी लाद के वहाँ पे पहुँचा देते हैं खेत वगैरह में, तो वो भी एक छोटी सी मशीन है, तेल भी कम खाती है और क्या करती है, पानी भी इसके पूरे सरफेस एरिया यानी कि इसके क्रॉस सेक्शन एरिया से पूरा फुल देती है। मतलब अगर कंपेयर किया जाए, मैं यही चीज़ समझा रहा हूँ फ्रीक्वेंसी, एक छोटी सी मशीन है और बड़ी सी मशीन है, बड़ी मशीन भी उतना पानी दे रही है, छोटी, तो इसमें अंतर क्या रह गया? अंतर एक चीज़ का है, उसका जो रो-, मतलब चक्का होता है जब नाचता है, ठीक है, उसका जो चक्का होता है कुछ कम ही नाचता, मतलब नाचता है लेकिन कम स्पीड से, यानी कि उसका चक्का अगर हम, अगर बड़ी मशीन की अगर हम बात करें ना, तो एक सेकेंड में अगर वो दस बार क्या करता है, रोटेट करता है। लेकिन अगर छोटे अगर मशीन की हम बात करेंगे तो एक सेकेंड में वही सत्तर बार क्रॉस कर देता है, यानी रोटेट कर देता है। तो यहाँ पे फ्रीक्वेंसी डिफरेंट नहीं है। एकांक सेकंड में कणों की, कणों की कंपनों की संख्या, हिंदी में ऐसे करके कुछ बोलते हैं, एक सेकंड में कणों की कंपनों की संख्या, ठीक है, कितनी बार वो कंपन कर रहा है, यानी कि इसमें अगर हम मशीन में अगर हम बात करेंगे तो बड़ी वाली मशीन का जो, अ, चक्का होता है, ठीक है, जो नाचता है बीच में, ठीक है, वो थोड़ा कम स्पीड से चलता है, लेकिन छोटी वाली का बहुत तेज़ी से चलता है, एक सेकंड में सत्तर बार वो नाच जाता है। या फिर मतलब ऐसे रफली बता रहा हूँ बताने के लिए, ठीक है, ऐसा नहीं कि सत्तर बार नाचता हो, जो भी उसका, अ, फ्रीक्वेंसी सेटअप किए होंगे वैसा ही नाचता होगा, और मैं समझाने के लिए केवल बता रहा हूँ। तो बड़ी वाली मशीन का एक सेकंड में दस बार अगर नाच रहा है और छोटी वाले का सत्तर बार, तो यहाँ पे आप देखो फ्रीक्वेंसी डिफरेंट हो गया ना उसका, यही चीज़ ये फ्रीक्वेंसी होती है। बात समझ में आ गई। अगर इसके अगर हम फार्मूले की अगर हम बात करेंगे तो इसका फार्मूला हम सबका सेम इससे भी मिलता जुलता है, ठीक है। आप जानते हो nu, nu is equal to one by time हो जाएगा। बात समझ में आ गई, ये हो गया इतना। अब एक पॉइंट इसमें और बच रही है, तीन चार पॉइंट हम पढ़ चुके हैं। पहला वेवलेंथ, दूसरा एम्पलीट्यूड, तीसरा टाइम पीरियड, चौथा फ्रीक्वेंसी हम सबका। तो I hope इतना पॉइंट समझ में आया होगा। अब एक पांचवा पॉइंट इसमें बच रहा है जो कि हम सबका वेव वेलोसिटी, ठीक है। अब वेव वेलोसिटी हम सबका क्या होता है देखेंगे, पहले इतना आप नोट करो, ओके। I hope बहुत इंपॉर्टेंट है, फिर से बोल रहा हूँ बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ये जान है, जान लो पूरा साउंड का, साउंड के लेसन का, ओके। तो मैं थोड़ा साइड हट जा रहा हूँ, इसको लिख लो आप तब तक। I hope या स्क्रीनशॉट लिए होंगे या फिर कंप्लीट किए होंगे। अब हम आगे प्रोसीड करते हैं। एक इसमें एक पॉइंट और बची हुई है, ठीक है, जिसको हम बोलेंगे वेव वेलोसिटी।
हम सबका है वेव वेलोसिटी, पांचवा पॉइंट, ठीक है। चौथा तक तो हो ही गया, पांचवा है वेव वेलोसिटी, ठीक है। वेव वेलोसिटी देखो हम सबका क्या होता है, distance covered by the wave, distance, distance covered by the wave per unit time, per unit time means क्या बोल सकते हो इसको, वेव वेलोसिटी है, ठीक है। तो आप बोल सकते हो यहाँ पे speed is equal to distance by time, या फिर आप एक फार्मूला आप ये भी एक याद रखो, ठीक है, कि speed is equal to frequency into wave. ये क्या चीज़ होती है, wavelength, frequency into wavelength. इसका डेरिवेशन भी बहुत ज़्यादा कोई हार्ड नहीं है, निकाल सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे देखो इसको मेनली इसको भी आप याद रखना कि यहाँ पे अगर फ्रीक्वेंसी दी हुई है, ठीक है, या फिर आपका यहाँ पे वेवलेंथ दिया हुआ है, तो इन दोनों को अगर हम, अ, मल्टीप्लाई करेंगे तो हम सबका स्पीड निकल के आ जाएगा। या स्पीड इज इक्वल टू इतना ध्यान रखो, ठीक है, डिस्टेंस बाय टाइम, और इसको भी ध्यान रखना, ये भी न्यूमेरिकल में ज़्यादा मोस्टली टाइम ये मिलते हैं हम सबके, ठीक है। तो ये हो गया वेव वेलोसिटी, ठीक है, distance covered by the wave per unit time, ये होता है हम सबका वेलोसिटी, वेव वेलोसिटी, ठीक है। तो I hope इतना पॉइंट सबको जितना मैं बताया हूँ सब कुछ समझ में आया होगा, और बताना जहाँ पे अगर आपको ना समझ में आया होगा, ठीक है, तो हम फिर से समझाने का अच्छे तरीके से प्रयास करेंगे, ठीक है। कंटिन्यू तो आपकी वीडियो बनते ही जा रहे हैं और लगातार अब अपडेट रहा करिए, ठीक है। और हाँ, ये सब ऐसा नहीं समझ में आएगा, आपको कॉपी लेना पड़ेगा, पेन, नोट करते चलो। ऐसा नहीं कि आप सोए हुए हो, ठीक है, वो तो बहुत आराम से बहुत फुर्सत में रहते हो तो सो लिया करो, ठीक है, सो के थोड़ा अटेंड कर लिया करो। लेकिन वो जैसे वो होता नहीं है, खिलाड़ी में होते हैं, एक फ्रेशर होते हैं, ठीक है, एक प्रो प्लेयर बन जाते हैं, तो प्रो प्लेयर के रहे, अ, जैसे प्रो प्लेयर जो होते हैं या प्रो स्टूडेंट जो होते हैं, तो वो सब वो सो के देख सकते हैं, चलेगा उन सबका। लेकिन आप सबको पहले नोट करना पड़ेगा, ठीक है, तब जाके एक एक चीज़ें समझ में आएंगी। और हाँ, ये बहुत अच्छी बात होती है, मैंने खुद भी इसको एब्जॉर्ब किया है अपने अंदर, देखा हूँ, कई बार मैं नोटिस किया हूँ, जो चीज़ मुझे नहीं समझ में आती थी ना जब CLASS 9th में पढ़ता था, तो मैं क्या करता था, रफ में कॉपी पेंसिल लिए उसको लिखता रहता था, लिखता रहता था हमेशा। और इससे क्या हो जाती थी ना, मेरा स्पेलिंग मिस्टेक भी नहीं हो रहा था, और लिखने का एक्सपीरियंस भी, और हैंड राइटिंग भी बढ़िया, लिखने का स्पीड भी तेज़। तो इससे बहुत सारे फ़ायदे हैं आपके, ठीक है। एक बार, एक बार कॉपी में लिख लो, फिर बिना देखे हुए इसको लिखो, आराम से लिख ले जाओगे, ठीक है। ये एक्सपीरियंस हो जाता है धीरे धीरे, ओके। तो I hope इतना सब जितना बताया गया साउंड में से सब समझ में आया होगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर और घर पे ही रहें। कोरोना का टाइम फिर से देखो धीरे धीरे बढ़ रहा है, ठीक है। सो स्टे सेफ और thanks for watching, see you next time, bye bye.